हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू सरकारी रिजल्ट अड़ा दोस्तो नेशनल हाउसिंग बैंक हेड आफिस नियू दिल्ली द्वारा रिजनल मेनेजर रिस्क मेनेजमेंट के पदों पर वेकेंसी निकाली गई है इस वीडियो में इसके एक्जाम पेटर्न और सिलेबस के बारे में बताया जाएगा साथ है इसका सेलेक्शन प्रोसेस का है इसके बारे में आपको डिटेल में जानकारी दी जाएगी तो चलिए शुरू करते हैं और इसकी अगर आप घर बैठे ऑनलाइन तयारी करना चाहते हैं अनकेडेमी द्वारा बैंक्स एक्जाम्स की तयारी के नए बैच श्टार्ट कर दिये गए है इन बैचेस में आपकी डेली लाइब क्लासेस होंगी अनकेडेमी के टॉप एजुकेटर्स द्वारा सारा सिलेबस आपका कवर कराया जाएगा उसके अलावा स्टेटी मिटेरियल आपको पीडियाफ फॉर में प्रोवाइड कराया जाएगा लाइब टेस्ट और क्विस करवाई जाएगी और अगर आप Iconic Subcription लेते हैं तो इन सब के अलावा आपको जो है Dot Solving में Priority दी जाएगी और Live Classes में आपकी Priority होगी आपके Questions का ध्यान रखा जाएगा तो आप यहाँ पर Select Iconic पे क्लिक करें उसके बाद Plan Select करें और आप यहाँ पर Price देख सकते हैं लेकिन आप यहाँ पर यहाँ पर यह Price ना पे करें आप SRADDA Coupon Code यूज करें SRADDA उसके बाद Proceed to Pay बटन पे क्लिक करें आप देख सकते हैं Banks Exam पे आपको 936 रुपेगा डिसकाउंट मिलेगा तो Maximum Discount के लिए आप SRADDA Coupon Code यूज करें किसी प्लस या Iconic Subscription के लिए आप बात करते हैं इसके Slables सबसे पहले बात करते हैं Selection Process की तो अगर JMGS 1 की बात करें तो आप बात करते हैं Selection Process की तो सबसे पहले बात करेंगे Scale 1 की तो इसमें सबसे पहले आपका Online Examination होगा जो की Retain Exam होगा जिसमें Objective और Descriptive टाइप के Question पुछे जाएंगे 200 नमबर के तीन घंटे में आपको इसको Solve करना होगा 4 Sections का Paper होगा जिसमें पहले Section में आपसे Reasoning और Computer Attitude से 45 Question पुछे जाएंगे 60 नमबर के इसमें Hindi और English दोनों Language में Question पुछे जाएंगे 60 मिनट में आपको इसको Solve करना होगा Second Part आपका जो है General Awareness का है जिसमें Special Focus होगा Economy और Banking का इसके लाबा Computer Knowledge से Question पुछे जाएंगे Total 50 Question होगे 50 Number के English और Hindi Language में 40 मिनट का Time दिया जाएंगे इनको Solve करने के लिए English Language से Total 25 Question पुछे जाएंगे 30 Number के होगे English Language में ही Question पुछे जाएंगे 35 मिनट का Time दिया जाएंगे इसको Solve करने के लिए इसके लाबा Quantitative Aptitude से जिसमें आपसे Data Analysis और Interpretation से ज्यादा Question पुछे जाएंगे 35 Question होगे Total इसमें 60 Number के Question होगे और Question जो है Hindi English दोनों Language में पुछे जाएंगे 45 मिनट का Time दिया जाएगा और ये Paper आपका Objective होगा Total 155 Question होगे 200 Number का Paper होगा और तीन घंटे में आपको Solve करना होगा इसके अलाबा English Language का Paper होगा जिसमें आपको Letter Writing और इसे लिखना होगा दो Question होगे 25 Number के English में Paper होगा ये 30 मिनट का Time दिया जाएगा Descriptive Type का होगा Pen और Paper Mode में और इसमें Negative Marking होगी लेकिन कितनी होगी इसके बारे में यहाँ पर महीं बताया गया है आप PDF को Detail में पढ़ सकते हैं और इसके Second Phase में आपका Interview होगा उसके बाद आपका Selection किया जाएगा तो अब बात करते हैं Scale 2 की इसमें आपके पहले Phase में Online Examination होगा जिसमें Journal Aptitude से Question पूछे जाएगे इस General Aptitude में Reasoning और Quantity Aptitude और English से Question पूछे जाएगे तीनों Topic से 25-25 Question पूछे जाएगे 75 Question होगे जो कि 75 Number के होगे एक Number का एक Question होगा English Language के Question जो है English Language में होगे इसके लावा बाकी सभी Hindi और English दोनों Language में होगे इसके लावा Journal Awareness से 25 Question और Professional Knowledge जिसमें Risk और Credit तथा Audit से Related 50 Question होगे जो कि 100 Number के होगे इसमें भी Total 150 Question पूछे जाएगे 200 Number के Questions जो है Hindi और English दोनों Language में होगे दो घंडे का Time दिया जाएगे इसके लिए सारे Question आपके Objective टाइप के होगे और इसके दूसरे Phase में आपका Interview होगा जो की 100 Number का होगा तो आप बात करते हैं details syllabus की सबसे पहले बात करते हैं English Language के syllabus की तो इसमें आपसे Reading Comprehension, Synonyms और Antonyms से Question पूछे जाएगे और अगर Quantitative Aptitude की बात करें तो इसमें Time and Distance, Time and Work, HCF, LCM, Simple तथा Compound Interest से Question पूछे जाएगे Problem on Train तथा Average और Probability से Question पूछे जाएगे Allegation तथा Comparison तथा Permutation और Combination से Question पूछे जाएगे Pipe and System, Number System, Geometry तथा Mensuration से Question पूछे जाएगे इसके लावा Percentage, Algebra, Trigonometry से Question पूछे जाएगे अगर Reasoning की बात करें तो इसमें Number Series, Blood Relation, Analogy, Odd Man Out तथा Number Series के बारे में पूछे जाएगा Coding, Decoding के बारे में पूछे जाएगा Direction Based Concept पूछे जाएगे Row Arrangement, Symbols तथा Statement Reading और Understanding से Related Question पूछे जाएगे और अगर Computer Knowledge की बात करें तो इसमें Computer Language, Basic Hardware, Software तथा History of Computer Device और Virus and Hacking से Related Question पूछे जाएगे वहीपर अगर General Awareness की बात करें तो Current Affair से Question पूछे जाएगे Indian Current Affair तथा International Current Affair से Question पूछे जाएगे Geography और History पूछे जाएगे Political Science, Banking, Governance तथा RBI के Terms के बारे में पूछा जाएगा और Bank Regulation के बारे में पूछा जाएगा इसके लावा Act और Law Related to Bank Bank से Related जितने कानूर और Act हैं इन सब के बारे में पूछा जाएगा तो अगर आप इसकी घर बैठ हैं आनलाइन तयारी करना चाहते हैं Academy का Plus subscription ले सकते हैं और इसके साथ ही इससे Related कोई अने जानकारी चाहते हैं तो आप मुझसे Comment section में पूछ सकते हैं ये वीडियो देखने के लिए और मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद